आपने आपना कान वड़े सांबढ़िये छिए चालो आपने समझीए कि कान वड़े आपने कई रिते सांबढ़िये छिए कान ना आगणना भागनो आकार गर्णी जेवो होई छे जे हवाना माध्यमधी आवता अवाजने एकत्रीत करे छे ज्यारे ध्वनी तेमा प्रवेशे छे त्यारे ती कर्णो नाल एटली के के नाल मार्फते कर्ण पटल सुधी पहुँचे छे एक पात्री सपाटी चुष्ट रिते खेंचाये ली होई छे तेने कान नो पड़दो कहे छे कर्णो नाल थी अवाज कान ना पड़दा सुधी पहुँचे छे आ ध्वनी कान ना पड़दा साथे अथड़ाई छे अने कान नो पड़दो कमपन करवा लागे छे आ कमपनो अंतक करण सुधी पहुँचे छे त्यां थी ते कमपनो मगत सुधी पहुँचे छे मगत आ कमपनोंने समझे छे अने आपने ते संकेतो वड़े त्वनीने सामपड़िये छे आ समझवा माटे चालो आपने एक प्रणूती छोईए आ प्रणूती माटे कातर फुगाओ बे सेलफोन रेती अने काचना विकरनी जरूर पड़से रेत एक काचनों विकर लियो तेमा एक सेलफोन मुको एक फुगो लेएने तेने उपर थी कापी लियो पछी तेने विकर पर लगावी दियो थोड़ी रेती लेने तेने फुगा ना पड़ पर मुको। बिजा फोन माथी काचना बिकर मां मुकेला फोन मां फोन लगाओ। हवे अवलोकन करो। तमें जोशो के रब्बर पर राखेला रेती ना कणो उपर नीचे कुदवा लागे छे। काननो पड़दो एक खेचायला रब्बनना पड़ जेवो होई छे। द्वनीना कमपनो कानना पड़दाने कमपीत करे छे। काननो पड़दो कमपनोने आंत्रिक कान सुधी पहुँच आड़े छे। त्यां थी द्वनीना तरंगोंने मगत सुधी पोंचाडवा मा आवे छे। आप्रकारे आपने द्वनीने सामपडिये छिये।